नमस्कार दोस्तों, मैं Rajendra Choudhary more study junction में आपका स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में मैं वर्ड से रिलेटेड दूसरा पार्ट लेके आया हूं, जिसमें कुछ क्वेश्चन है बच्चों, क्योंकि वर्ड कुछ बड़ा टॉपिक हो जाता है थोड़ा, तो इसके दो भाग करने पड़े मुझे। तो चलिए अपन पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो बच्चों अपना पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संसाधन सॉफ्टवेयर है। पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संसाधन सॉफ्टवेयर है। मतलब कि वर्ड प्रोसेसर पूछा आपके बारे, वर्ड प्रोसेसर के बारे में कि वर्ड से रिलेटेड कौन कौन सा है। तो इसमें आपके पास चार ऑप्शन है। पहला है वर्ड परफेक्ट, दूसरा है इजी वर्ड, तीसरा है एम एस वर्ड और ऑल ऑफ अबोव, मतलब ऊपर वाले सभी। तो आपको सही आंसर करना है इसमें से। तो बच्चों ये इसका आंसर, सही आंसर चार नंबर है, वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। एम एस वर्ड भी है, इजी वर्ड, इसके नाम अलग अलग है बस, और कुछ नहीं है। आप यहाँ पे कंफ्यूज नहीं हो कि भाई एम एस वर्ड ही इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि एम एस वर्ड किस फाइल से शुरू होता है। एम एस वर्ड की जब फाइल अपन सेव करते हैं तो मतलब वो किस नाम से सेव, जो ऊपर ऊपर टाइटल बार होती है उस टाइटल बार पे मतलब क्या नाम आता है। तो विनवर्ड डॉट ई एक्स ई या वर्ड डॉट ई एक्स ई या M S word dot E X E या वर्ड दो हज़ार तीन डॉट ई एक्स ई। तो बच्चों इसका सही आंसर होगा एक नंबर आपका विन विनवर्ड डॉट ई एक्स ई हो जाएगा। अभी लेटेस्ट वाले वर्जन में यही आ रहा है, ठीक है बच्चों। नहीं तो क्या आता है, डॉक्यूमेंट आगे डॉट जो भी आपका एम एस वर्ड है तो वो आ जाता है, ठीक है बच्चों। ये एक्सटेंशन बोल सकते हैं अपन, इसका क्या है, एम एस वर्ड का जो एक्सटेंशन नेम है वो पूछा गया है कि आप सही एक्सटेंशन कैसे आएगा उसका, तो विनवर्ड डॉट ई एक्स ई इसका सही आंसर आ जाएगा। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो थर्ड नंबर क्वेश्चन बच्चों है अपना कि कंट्रोल प्लस एन मतलब शॉर्टकट की है के बारे में पूछा गया है कि इससे क्या होता है। कंट्रोल प्लस एन से आपके पास कोई दस्तावेज संयोज होता है या दस्तावेज खोले जाते हैं या कोई नया दस्तावेज बनाया जाता है या दस्तावेज बंद किया जाता है। तो कंट्रोल प्लस एन, देखो ये वर्ड से रिलेटेड ये जो भी शॉर्टकट की हैं इनको आप थोड़ा देख लीजिए, क्योंकि शॉर्टकट की से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेगा एग्जाम में। <clears throat> तो बच्चों यहाँ पे इसका देखो कंट्रोल प्लस एन, इससे क्या होता है, कोई भी अगर अपना न्यू दस्तावेज या न्यू डॉक्यूमेंट लेना होता है एम एस वर्ड के अंतर्गत, तो अपन कंट्रोल प्लस एन करेंगे, जिससे अपने क्या हो जाएगा, नया डॉक्यूमेंट आ जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नया दस्तावेज बनाने के लिए या नया दस्तावेज बनाए, एक ही बात है। फिर बच्चों अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिज्यूम विजार्ड से बाहर निकलने के लिए और फिर से शुरू किए बिना दस्तावेज विंडो पर वापस जाएं, फिर से शुरू करें विजार्ड डायलॉग बॉक्स में किसी भी पैनल में खाली स्थान बटन पर क्लिक करें। मतलब कि ये प्रोसेस दिया गया आपको कि भाई <clears throat> अगर अपन जो रिज्यूम विजार्ड है उससे बाहर आएंगे, फिर उस पर दस्तावेज विंडो पर वापस जाएं, फिर शुरू के विजार्ड डायलॉग बॉक्स में किसी भी पैनल में खाली स्थान बटन पर क्लिक करें। मतलब वापस उस पर जाने के लिए क्या करेंगे, कैंसिल करेंगे, बैक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे या फिर आप फिनिश करेंगे। तो ये पूछा गया आपके बारे में, तो आप क्या करेंगे, इसको फिनिश करेंगे। ये चीज़ थोड़ा देख लेना, है ना। ये अगर आप जब कंप्यूटर पे इस पर कार्य करोगे ना, ये चीज़ें ऐसी चीज़ें तो आपको तभी आ पाएंगी कि जब भी आप इस पर कार्य करोगे, है ना। तो ये फिनिश हो गया आपका। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि वर्ड में क्रॉस रेफरेंस के रूप में क्या डाले जाते हैं। एमएस वर्ड की बात कर रहे हैं कि क्रॉस रेफरेंस के रूप में क्या डाले जाते हैं। तो आपके सामने चार ऑप्शन है बच्चों, प्लेस होल्डर, बुक मार्क, वस्तु या वर्ड फील्ड। इसका सही आंसर क्या होगा, <clears throat> ये आपको सिलेक्ट करना है इसमें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वर्ड फील्ड। क्या आएगा, वर्ड फील्ड इसका सही आंसर आ जाएगा क्रॉस रेफरेंस के बारे में पूछे तो। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों अपना है कि निम्नलिखित में से कौन सा खंड विराम विकल्प नहीं है। खंड विराम विकल्प नहीं है। चार ऑप्शन आपके सामने, अगला पृष्ठ, पिछला पृष्ठ, असामान्य पृष्ठ या समपृष्ठ। इसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है। तो बच्चों इसका सही आंसर हो जाएगा पिछला पृष्ठ। ठीक है, दो नंबर आपका आंसर। देखो कंप्यूटर के जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं ना, उसमें आप एक चीज़ ध्यान रखना कि यदि आपके हिंदी में कोई क्वेश्चन अगर समझ में नहीं आ रहा हो तो आपको एग्ज़ाम में इंग्लिश से इंग्लिश में भी मिलेगा क्वेश्चन और हिंदी में भी। तो आपको जो क्वेश्चन अगर हिंदी में नहीं आ रहा तो ये मत समझिए कि भाई मेरे को आ नहीं रहा। आप एक बार उसका इंग्लिश ट्रांसलेट ज़रूर देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि भाई इसका आंसर क्या होगा क्या नहीं होगा। क्योंकि कई वर्ड ऐसे हैं जो अपन ने इंग्लिश में पढ़े हैं और वो अपने हिंदी में एग्ज़ाम में आते हैं तो समझ में नहीं आता है। तो एक बार इंग्लिश वाला उसका ट्रांसलेट ज़रूर देखिए, है ना। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि क्वेश्चन नंबर सात है कि निम्नलिखित में से कौन सा एम एस ऑफिस का वैध संस्करण नहीं है। मतलब वर्जन पूछा गया आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्जन या संस्करण एम एस ऑफिस का नहीं है, ये पूछा गया है, नहीं है। तो ऑफिस एक्सपी और दूसरा है ऑफिस विस्टा, तीसरा है ऑफिस 2007 या इनमें से कोई नहीं। चारों में से बच्चों एक क्वेश्चन, एक ऑप्शन सेलेक्ट करना आपको कि कौन सा आंसर सही होगा। तो देखो इसमें ऑफिस विस्टा है ना, ऑफिस विस्टा ये मतलब संस्करण नहीं होता है, ठीक है, कोई भी मतलब वर्जन नहीं होता इसका। इसका आपका दो नंबर आंसर सही हो जाएगा। ये विस्टा तो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, क्या है ऑफिस एक्सपी। देखो एम एस ऑफिस होता है उसको अपन ऑफिस एक्सपी भी बोलते हैं, ऑफिस 2007 भी बोलते हैं, इनमें से कोई भी नहीं भी नहीं आएगा, है ना। तो इसका ऑफिस विस्टा है, विस्टा एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ऑफिस विस्टा के नाम से कोई अपना एम एस ऑफिस नहीं है, ठीक है बच्चों। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना डिफ़ॉल्ट रूप से डिफ़ॉल्ट रूप से शीर्ष लेख मतलब टॉप का जो अपने टॉप लेटर है या <clears throat> बाद का लेख है किस पृष्ठ पर मुद्रित होता है, मतलब ऊपर का और बाद का लेख किस पृष्ठ पर मुद्रित होता है, तो पहले पेज पर, वैकल्पिक पृष्ठ पर, या हर पेज पर, या इनमें से कोई कोई नहीं, ये आपको सिलेक्ट करना है। तो ये देखो ये हर पेज पर मिलेगी। अगर अपन कोई भी चीज़ डालते हैं ना पेज के हेडिंग, हेडर या फुटर का यूज़ करते हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि वो एक ही पेज पे आता है, वो आपको हर चीज़ हर पेज पे मिलेगी। पेज के स्टार्टिंग में हेडिंग देने के लिए, हेडर किस काम में आता है मैंने पिछले वाली वीडियो में बताया था, हेडर आता है हेडिंग देने के लिए, और फुटर किस काम में आता है, अगर आपको पेज नंबर देना है, डेट डेट वगैरह देना है, तो इस तरीके का काम में आता है, तो वो हर पेज पे आएगा। अगर अपने पास दस पेज हैं डॉक्यूमेंट में तो दस के दस पे आएगा। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि एम एस वर्ड स्क्रीन पर आप क्षैतिज विभाजन पट्टी कहाँ पा सकते हैं, मतलब हॉरिजॉन्टल पट्टी के बारे में बात कर रहा, क्षैतिज विभाजन, तो क्षैतिज स्क्रॉल पट्टी के बाईं ओर, या फिर क्षैतिज स्क्रॉल पट्टी के दाईं ओर, या फिर ऊर्ध्वाधर स्क्रॉल पट्टी के शीर्ष पर, या ऊर्ध्वाधर स्क्रॉल पट्टी के नीचे, इन चारों में से एक सेलेक्ट करना था आपको। तो इसका देखो बच्चों सही आंसर होगा ऊर्ध्वाधर स्क्रॉल पट्टी के शीर्ष पर, मतलब उसके टॉप पर। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि कंट्रोल प्लस जी शॉर्टकट की किसकी है, कंट्रोल प्लस जी। तो आप इसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। गो टू टैब को सक्रिय करने वाला पैरे डायलॉग पैराग्राफ यानी पैराग्राफ डायलॉग बॉक्स खोलें, या गो टू टैब को सक्रिय करते हुए पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स खोलें, या गो टू टैब को सक्रिय करने के साथ डायलॉग बॉक्स को ढूंढें और बदलें, या फिर चौथा ऑप्शन आपके सामने है गो टू डायलॉग बॉक्स खोलें। इन चारों में से आपको एक सेलेक्ट करना था। <clears throat> तो सही इसका आंसर बच्चों हो जाएगा तीन नंबर वाला। कौन सा? तीन नंबर, गो टू टैब को सक्रिय करने के साथ ही डायलॉग बॉक्स को ढूंढें और बदलें, तो इसका तीन नंबर आपका आंसर सही हो जाएगा। ये गो टू रिप्लेस फाइंड, ये इनकी कंट्रोल जी से तो क्या होता है गो टू कमांड पे जाएंगे, ठीक है, कंट्रोल एफ से फाइंड करेंगे, कंट्रोल आर से रिप्लेस, ये इनकी शॉर्टकट की है। ठीक है बच्चों, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, स्पेलिंग चेक करने की शॉर्टकट की क्या है। ये फंक्शन की है चार, इनमें से आपको पूछा कि कौन सी फंक्शन की है जो स्पेलिंग चेक करने की में काम में आती है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है बच्चों, एफ सेवन है, एफ एट है, एफ नाइन है या एफ वन है। तो एफ वन तो देखो हेल्प में काम में आता है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा एफ सेवन। एफ सेवन क्या होता है, स्पेलिंग चेक करने के काम में आता है। देखो एफ सेवन, ठीक है, और स्पेलिंग एस एस सेवन और स्पेलिंग, इस तरीके से आप याद रखना इसको स्पेलिंग चेक में। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बच्चों, तो एम एस वर्ड में वाटरमार्क ऑप्शन किस टैब में आता है। वाटरमार्क क्या होता है, जो भी अपना जो डॉक्यूमेंट होता है ना, यानी जो भी अपना पेज होता है उसमें आपने देखा होगा तिरछी लाइनें, जैसे ये अपना पेज है तो यहाँ पे ऐसे तिरछे नाम, कोई किसी कोचिंग का नाम आ जाता है या फिर किसी इंस्टीट्यूट का नाम, कोई भी इस तरीके से आपने जो मतलब हल्का हल्के तरीके से दिखे, इस तरीके का आपने तिरछा नाम देखा होगा यहाँ पे लिखा हुआ, उसको अपन वाटरमार्क बोलते हैं। या फिर अपन नीचे कुछ दे रहे हो या पेज के टॉप में कुछ दे रहे हो तो ये इसको अपन वाटरमार्क बोलते हैं, जो हल्का हल्के तरीके का दिखाई दे। तो अधिकतर कोचिंग वगैरह में आपने देखा होगा। तो ये वाटरमार्क है, ये तो ये वाटरमार्क ऑप्शन किस टैब में होता है, आपसे ये पूछा गया एमएस वर्ड में वाटरमार्क ऑप्शन किस टैब में होता है? होम टैब में होता है, या फिर इंसर्ट टैब में, या पेज लेआउट में, या फिर रिव्यू टैब में। इन चारों में से आपको एक सिलेक्ट करना था। तो बच्चों इसका सही आंसर अपना क्या हो जाएगा, सी पेज लेआउट है, इसमें आपको वाटरमार्क का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो थोड़ा प्रैक्टिस ज़रूर करिए कंप्यूटर में, अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे रट्टा लगाने से भी काम नहीं होगा, थोड़ी बहुत आपको प्रैक्टिस की भी ज़रूरत है, क्योंकि कुछ चीज़ें आपसे प्रैक्टिकली भी पूछी जाती है। अगर आपको ये वो चीज़ें प्रैक्टिकली नहीं पता तो शायद आप एग्ज़ाम में मुश्किल ही कर पाओ उन चीज़ों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों अपना है कि किसी पैराग्राफ की लाइनों के बीच के स्पेस को बढ़ाने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है। यानी किसी पैराग्राफ की लाइनों के बीच में, कोई पैराग्राफ है दो, उनके जो बीच में जो लाइनें हैं उनके बीच, मतलब कोई भी पैराग्राफ ले लो, एक पैराग्राफ ले लिया, उन पैराग्राफ की पांच लाइनें हैं, उन पांचों के बीच में जो आप जगह छोड़ रहे हो ना, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखो ये मैंने चार लाइन लिख रखी है, तो ये जो इन दोनों के बीच में ये देखो सेम सेम है, ये आपको दिख रहा है सेम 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 स्पेस है, तो इनकी बात कर रहा है। मतलब इस तरीके से जो पैराग्राफ में जैसे पांच लाइनें हैं तो पांच लाइनों के बीच में स्पेस पूछा गया आपके बारे में, स्पेस बढ़ाना हो या आपको कम करना हो, ठीक है, अपन कम भी कर सकते हैं ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया कि स्पेस को बढ़ाने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है, ये चीज़ पूछी गई है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इंडेंट है, अलाइनमेंट है, लाइन स्पेस है, या इनमें से कोई नहीं। तो आपका देखो बच्चों इसमें लाइन स्पेस है ना, लाइन स्पेस आपका आंसर सही हो जाएगा कि दो लाइनों के बीच में मतलब स्पेस देने के लिए अपन किसका यूज़ करेंगे, लाइन स्पेस कमांड का यूज़ करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि व्यू मेन्यू में स्प्लिट ऑप्शन का क्या कार्य होता है। जो व्यू मेन्यू होता है, आपकी जो मेन्यू बार होती है उसमें file, edit, view, insert, tool, format, इस तरीके के मेन्यू होती है, हेल्प वगैरह। तो उसमें आपका थर्ड नंबर वाला व्यू है, व्यू मेन्यू है, उसमें स्प्लिट ऑप्शन होता है। वो स्प्लिट ऑप्शन है वो किस कार्य, किस काम में आता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, नई विंडो ओपन करने के लिए, या सभी विंडो को अरेंज करने के लिए, या फिर विंडो क्लोज करने के लिए या बंद करने के लिए, या एक विंडो को दो भागों में बांटने के लिए, ये चीज़ पूछी गई है। तो <clears throat> इसमें देखो स्प्लिट होता है, स्प्लिट का मतलब होता है कि एक ही विंडो के दो भाग आएंगे। जैसे मैं यहाँ पे बात करूँ तो जैसे ये आपके सामने पूरी स्क्रीन दिख रही है ना, इस स्क्रीन को सेम एज इट इज़ sorry same as it is इस तरह की भी दो भाग हो जाएंगे। ये जो चीज़ है इधर जैसे पाँच, ये चौदह नंबर क्वेश्चन दिख रहा है आपको, नीचे चार ऑप्शन दिख रहे हैं, वो इधर भी दिखेंगे, ठीक है। मतलब इसके कॉपी हो जाएगी एक, इसी चीज़ की इधर एक कॉपी हो जाएगी, ठीक है। इस चीज़ को अपन क्या बोलते हैं, स्प्लिट। तो इसका सही आंसर क्या हुआ कि स्प्लिट ऑप्शन का कार्य है कि एक विंडो को दो भागों में बांटने के लिए, एक ही विंडो को दो भागों में बांटने के लिए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि नया डॉक्यूमेंट तैयार करने व खोलने की करने के लिए शॉर्टकट की क्या है। मतलब कोई भी नया डॉक्यूमेंट अगर अपन तैयार करते हैं तो उसको ओपन करने की शॉर्टकट की क्या है। तो आपके सामने तीन ऑप्शन है, कंट्रोल प्लस सी है, कंट्रोल प्लस एन है, कंट्रोल प्लस एक्स है, कंट्रोल प्लस बी है। ये चार आपको शॉर्टकट की दी गई है, इनमें से आपको एक सेलेक्ट करनी है। तो इसका सही आंसर देखो, नया अगर अपने को एमएस वर्ड में न्यू डॉक्यूमेंट अभी अपने बात करी थी, सीधा वहाँ पे क्वेश्चन क्या था कि कंट्रोल प्लस एन, ये इतना ही क्वेश्चन था, उसका शॉर्टकट की के बारे में पूछा गया, चार ऑप्शन दिए गए थे। तो यहाँ पे अगर अपन कंट्रोल प्लस सी की बात करें तो कंट्रोल प्लस सी का तो हो गया कि किसी कॉपी करने के लिए, किसके लिए, कॉपी करने के लिए। कंट्रोल प्लस एन, एन का मैंने बताया था वहाँ पे, एन मतलब न्यू, मतलब न्यू डॉक्यूमेंट लेने के लिए, ठीक है, न्यू डॉक्यूमेंट या नया दस्तावेज बनाने के लिए, ऐसे भी पूछ सकता है। कंट्रोल प्लस एक्स का क्या मतलब होता है, कट करने के लिए, किसी सिलेक्टेड चीज़ को कट करने के लिए। कंट्रोल प्लस बी का मतलब हो गया बोल्ड करने के लिए, आपने कोई भी चीज़ सेलेक्ट कर रखी है उसको यदि आपको बोल्ड करना है तो बोल्ड करने के लिए कंट्रोल प्लस बी आ जाएगा। तो बच्चों अपना सही आंसर यहाँ पे क्या हुआ, कंट्रोल प्लस एन, दो नंबर आपका आंसर सही हो जाएगा। साथ साथ में आप चेक करते रहिए कि भी आपने अभी तक देखो एग्जाम के कुछ ही दिन बचे हैं आपके, तो आप साथ साथ में मेरे बोलने से पहले ही आंसर दिमाग में रखिए अपने कि आपने ये सिलेक्ट किया, और साथ साथ में चेक करते जाइए कि अपना सही है, इतने गलत आ गए, इतने सही आ गए। ये चीज़ आप साथ साथ में अपना एक तरीके से आप टेस्ट मान सकते हो टॉपिक वाइज। इस वीडियो के बाद मैं एम एस एक्सेल की वीडियो डालूंगा, एम एस एक्सेल के बाद मैं पावर पॉइंट की वीडियो डालूंगा, और पावर पॉइंट के बाद मैं दो दिन में ये कंप्लीट कर दूंगा एक्सेल और पावर पॉइंट। उसके बाद क्योंकि वर्ड में अगर अपन वर्ड सीख लेते हैं तो बहुत सी चीज़ें एक्सेल में काम में आती हैं, सेवेंटी परसेंट चीज़ें एक्सेल में आती हैं वही, ठीक है, और वही सेवेंटी परसेंट चीज़ें किसमें पावर पॉइंट एक्सेस में काम में आती है। कुछ चेंजेस होता है, उस चेंजेस के बारे में मैं नए क्वेश्चन लेके आऊँगा। फिर मैं उसके बाद बच्चों में बता दूँ आपको, उसके बाद मैं आपके सामने पूरी कंप्यूटर से रिलेटेड बीस बीस तीस तीस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठा के लाऊंगा, हर टॉपिक से दो दो तीन तीन क्वेश्चन, और उसको आप बहुत ही अच्छे तरीके से आपको देखना है। लेकिन ये टॉपिक वाइज एक बार देख लीजिए, आपके लिए बेनिफिट रहेगा इसमें, ठीक है। फिर अपन अगले क्वेश्चन की बात करें बच्चों, तो अपना अगला क्वेश्चन है कि एम एस ऑफिस में मिनिमम तथा मैक्सिमम जूम साइज कितनी है।
आपसे पूछा गया कि एम एस ऑफिस की जो मिनिमम साइज़ है, ठीक है, और मैक्सिमम साइज़ है उसके बारे में पूछा गया कितनी होती है। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, दस से सौ कैरेक्टर है ये, ठीक है, दस से सौ, बीस से दो सौ पचास, दस से पचास या दस से एक हज़ार। तो इसमें सही आंसर होगा दस से पचास आपका सही आंसर हो जाएगा। ये आप देख लेना, जब भी आप फॉन्ट वगैरह में जाओगे ना तो वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है बच्चों, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि डिफ़ॉल्ट सॉरी डॉक्यूमेंट को डिज़ाइन करने के लिए खालिस्तान विभिन्न प्रकार के विकल्प प्रदान करता है। डॉक्यूमेंट को जब अपन डिज़ाइन करते हैं यानी बनाते हैं उसको, तो बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के विकल्प प्रदान कौन करता है? एम एस एक्सेल करता है, एम एस पावर पॉइंट करता है, या एम एस वर्ड करता है, या एम एस एक्सेस करता है। डॉक्यूमेंट की बात कर रहा है। देखो डॉक्यूमेंट अपन कौन से एम एस मतलब एम एस ऑफिस के कौन से प्रोग्राम में अपन बनाएंगे? एक्सेल में बनाएंगे, एक्सेल में नहीं बनाएंगे क्योंकि एक्सेल में पता अपन शीट बनाते हैं। पावर पॉइंट में अपन क्या करते हैं, पावर पॉइंट में अपन प्रेजेंटेशन बनाते हैं, और एम एस वर्ड में क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट बनाते हैं। और एम एस एक्सेस वही एक, एक तरीके से एक्सेल का सा ही काम है, एक्सेस का शीट बनाने वगैरह काम में आता है। तो <clears throat> यहाँ पे देखो डॉक्यूमेंट के लिए क्या आ जाएगा आपका, एम एस वर्ड आ जाएगा। तीन नंबर आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, दस्तावेज या आपको बोल दे कि डॉक्यूमेंट, ठीक है, तो ये चीज़ आप थोड़ा देख लेना। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि एमएस वर्ड2010 में किसी डॉक्यूमेंट का अधिकतम आकार कितना हो सकता है। कोई भी यदि आप एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट बना रहे हो तो उसकी मैक्सिमम साइज पूछी गई है, किस मतलब टोटल उसकी प्रॉपर्टी कि उसको कितनी साइज तक का आप बना सकते हो डॉक्यूमेंट। भाई आपने जब अक्सर डॉक्यूमेंट में अगर जो भी लेटर वगैरह टाइप कर रहे हो, आपको टेबल वगैरह बना रहे हो, तो उसकी साइज़ तो होती है ना। तो फाइल को जब सेव करते हो, कोई भी मान लो टेबल बना ली एक क्लास के बच्चों की, तो उसकी प्रॉपर्टी में जाके देखोगे उसकी साइज़ होगी, जितना आपने उसमें डॉक्यूमेंट में टाइप किया उसके अकॉर्डिंग साइज़ बढ़ती जाती है। तो उसके बारे में पूछा गया कि अधिकतम कितनी साइज़ का आप बना सकते हो, सोलह जी बी का, बत्तीस जी बी का, चौंसठ जी बी का या एक सौ अट्ठाईस जी बी का। तो बच्चों इसका सही आंसर होगा बत्तीस जी बी तक का आप डॉक्यूमेंट एक एमएस वर्ड में बना सकते हो, इससे ज़्यादा का आप नहीं बना सकते हो। ठीक है बच्चों, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक बार टेप दबाने पर कर्सर आगे आता है, मतलब एक बार आप टेप बटन दबाओगे तो वो मतलब कितनी जगह छोड़ेगा, आपको इंच में पूछा गया है, zero point three inch, zero point five inch, zero point eight inch या फिर वन पॉइंट जीरो इंच, इसमें से आपको सिलेक्ट करना है। तो देखो पाँच करेक्टर की जगह छोड़ता है, टेप बटन होता है वो क्या करता है, पाँच करेक्टर की यानी पाँच इंच की जगह छोड़ता है। आप देखोगे ना तो मतलब पाँच इंच की जगह छोड़ेगा वो। और बैक स्पेस है वो एक बार दबाने पे एक इंच की जगह छोड़ता है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। ए सॉरी स्पेस, बैक स्पेस तो एक इंच पीछे आएगा और स्पेस बटन है वो एक इंच आगे जाएगा और टेब है वो क्या जाएगा, पाँच इंच पाँच इंच की जगह छोड़ेगा। ठीक है, ये चीज़ आप देख लेना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है बच्चों कि एमएस वर्ड2010 में डिफ़ॉल्ट व्यू होता है, मतलब किसमें होता है डिफ़ॉल्ट व्यू? डिफ़ॉल्ट व्यू के बारे में पूछा गया है कि कौन से मेन्यू में होता है, प्रिंट लेआउट में होता है या नॉर्मल में या वेब लेआउट में या फिर आउटलाइन में। तो इस जो प्रिंट लेआउट, प्रिंट लेआउट होता है कि मतलब अपन पेज को देखने का जो कौन से तरीके से देखना चाहते हो उसमें आता है डिफ़ॉल्ट व्यू, प्रिंट लेआउट या फिर वेब लेआउट। ये चीज़ें किस में आएंगी, ये प्रिंट लेआउट में। जब भी अपन प्रिंट लेआउट देखते हैं कि भाई प्रिंट अपन देंगे तो उससे पहले इस तरीके का दिखाई देगा। तो एक नंबर आपका आंसर सही हो जाएगा। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि एमएस वर्ड में ट्रांसलेट ऑप्शन किस टैब में उपलब्ध होता है। एमएस वर्ड में ट्रांसलेट ऑप्शन के बारे में पूछा गया कि किस टैब में उपलब्ध होता है, व्यू या फिर रिव्यू या फिर इंसर्ट या फिर रेफरेंसेज। इनमें चारों में से आपको एक सेलेक्ट करना है। तो बच्चों इसका सही आंसर होगा रिव्यू। जो रिव्यू होता है उसमें आपका ट्रांसलेट ऑप्शन होता है। ये क्वेश्चन अपना पिछले वाली वीडियो में भी आया था, रिव्यू पिछले वाली वीडियो में अगर आपने देखा हो तो ये क्वेश्चन रिपीट भी हो गया, आपको कर देना चाहिए था जल्दी अगर आपने वीडियो देखा हो तो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो एमएस वर्ड2010 में पैराग्राफ ग्रुप होम टैब के अलावा किस टैब में उपस्थित रहता है? पैराग्राफ ग्रुप होम टैब के अलावा किस टैब में उपलब्ध रहता है? एमएस वर्ड2010 के बारे में पूछा गया है बच्चों। एम एस 2010, 2008, 2007 और 2003, इनमें हर वर्जन में क्या है, डिफरेंस है, चेंजेस किया गया है। तो आपको ये एमएस वर्ड2010 की बात कर रहा है कि पैराग्राफ ग्रुप है वो होम टैब के अलावा किस में रहता है, इंसर्ट में, मेलिंग में, पेज लेआउट में या फिर व्यू में। तो इसका बच्चों इसका सही आंसर होगा पेज लेआउट। पैराग्राफ है वो, ग्रुप है वो किस में रहता है, पेज लेआउट में। तीन नंबर आपका आंसर सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की बात करें तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों है कि एमएस वर्ड2010 में फाइल में, एमएस वर्ड2010 की फाइल में प्रत्येक लाइन पर नंबर प्रदर्शित करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? बुलेट्स का, नंबरिंग का, या लाइन नंबर का, या मल्टी लेवल लिस्ट का। यहाँ पे देखो आपको कंफ्यूज भी कर रहा है, क्या कर रहा है, कंफ्यूज कर रहा है। यहाँ पे देखो बुलेट्स भी दे दिया, नंबरिंग भी दे दिया। तो बुलेट्स तो किस काम में आते हैं बच्चों, मैंने बताया था पिछली वीडियो में। बुलेट्स तो आते हैं जैसे अपने डॉट डॉट करना हो, चार अपने विकल्प हैं उनको अगर अपने को डॉट डॉट करना है, या फिर अपने को स्टार लगाना हो चारों के, या फिर अपने को एरो के निशान देने हो। ये तो किस किसमें काम में आता है, बुलेट्स में। नंबरिंग का काम भी क्या है, नंबरिंग का एक दो तीन चार, या तो ये देना चाहते हो, या फिर आप देना चाहते हो कि ए बी सी डी। इसमें भी आपको पूछता है कि कैपिटल ए बी सी डी देना चाहते हो या स्मॉल देना चाहते हो, वो चीज़ भी पूछता है आपसे। तो ये चीज़ भी नंबरिंग में आती है। लेकिन यहाँ पे बात देखो क्या कर रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि प्रत्येक लाइन पर नंबर प्रदर्शित करने के लिए, जितनी भी लाइनें हैं उस पर प्रत्येक लाइन पर नंबर प्रदर्शित करने हो, उसके लिए किसका यूज करोगे, तो आपका इस यहाँ पे सही आंसर होगा लाइन नंबर। तीन नंबर आपका सही आंसर हो जाएगा। नंबरिंग आप यहाँ पे मत कर देना, कंफ्यूज करना कर रहा है आपको। नंबरिंग तो आपको जितना आप सिलेक्टेड करोगे ना, जितनी लाइनें सिलेक्टेड करोगे वहाँ पे नंबरिंग लगेगी। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि एमएस वर्ड 2010 में पैराग्राफ का फर्स्ट लेटर कैपिटल एवं बड़ा प्रदर्शित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है। एमएस वर्ड 2010 में यदि पैराग्राफ का जो आप फर्स्ट लेटर मतलब पहला अक्षर जो लिखते हो उसको कैपिटल मतलब बड़ा करने, बड़ा प्रदर्शित करने के लिए आप किसका यूज करोगे, तो बुलेट है, नंबरिंग है, लाइन नंबरिंग है या मल्टी लेवल लिस्ट है। इनमें से आपको एक सेलेक्ट करना है, तो इसका बुलेट का आपका सही आंसर बुलेट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, फिर अपन नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि एमएस वर्ड 2010 में इंफॉर्मेशन ऑप्शन का प्रयोग किस लिए किया जाता है, प्रीव्यू के लिए, पासवर्ड के लिए, प्रिंट के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो देखो जो इंफॉर्मेशन ऑप्शन है वो किसके लिए किया जाता है, पासवर्ड के लिए किया जाता है, ध्यान रखना। एमएस वर्ड 2010 में बहुत कुछ चेंजेज है, आप थोड़ा अच्छे से देखना इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि कंट्रोल प्लस एफ शॉर्टकट की है, उसका काम क्या होता है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, तो टैब ढूंढे, सक्रिय करने के साथ डायलॉग बॉक्स ढूंढे और बदले, और लेआउट टैब को सक्रिय करने के साथ पृष्ठ सेटअप डायलॉग बॉक्स खोले, या फॉन्ट सक्रियण टैब के साथ फॉन्ट संवाद बॉक्स खोले, या डायलॉग बॉक्स के रूप में फाइल चेंज खोले। तो बच्चों इसका सही आंसर पहले ही नंबर का ही हो जाएगा कि टैब को ढूंढकर सक्रिय करने के साथ ही डायलॉग बॉक्स ढूंढता है और बदलता है। कंट्रोल प्लस एफ मतलब फाइंड के लिए, मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले। कंट्रोल प्लस एफ अगर मैं इंग्लिश में थोड़ा सा बोल दूँ फाइंड के लिए मतलब कुछ चीज़ आपको ढूंढनी है, किसी पैराग्राफ आपने टाइप कर रखा है, उस पैराग्राफ में अगर आपको कुछ शब्द ढूंढना है, जैसे ये पैराग्राफ अपन ने लिख रखा है, इसमें यदि मेरे को ये देखना है कि साथ, ये जो मैंने यहाँ पे साथ लिख रखा है, या पृष्ठ, पृष्ठ ले लो, पृष्ठ कहाँ कहाँ पे है, ये चीज़ ढूंढने के लिए कंट्रोल प्लस एफ करेंगे, फिर अपन वहाँ पे पृष्ठ लिखेंगे और आगे चलेंगे तो वो अपने को बता देगा यहाँ यहाँ इतने हैं। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि control plus H, control plus H shortcut key है, उसका क्या काम है। तो चार ऑप्शन आपके सामने, टैब को सक्रिय करने के साथ ढूंढें और बदले डायलॉग बॉक्स खोलें, हाइपरलिंक टैब डालें, सक्रिय प्रारूप डायलॉग बॉक्स, या इंसर्ट हाइपरलिंक टैब सक्रिय करें, डायलॉग बॉक्स खोलें, या फिर हाइपरलिंक डायलॉग बॉक्स ओपन करें। ये चार ऑप्शन थे आपके सामने। तो इसका जो सही आंसर होगा वो पहले नंबर का हो जाएगा कि टैब को सक्रिय करने के साथ उसमें ढूंढे और बदले डायलॉग बॉक्स को खोलता है कंट्रोल प्लस एच। तो आपका पहले नंबर का आंसर सही हो जाएगा। फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंट्रोल प्लस पी जो शॉर्टकट की है उसका क्या काम है। पैरा डायलॉग बॉक्स खोलता है या पेज फॉर्मेट डायलॉग बॉक्स खोले या ओपन सेव डायलॉग बॉक्स खोले या ओपन प्रिंट डायलॉग बॉक्स खोले। तो कंट्रोल पी है वो आप हमेशा याद रखना, आपने यदि डॉक्यूमेंट तैयार कर लिया, ठीक है, डॉक्यूमेंट तैयार करने के बाद यदि आप उसको प्रिंट देना चाहते हो तो फाइल मेन्यू में नहीं जाकर आप डायरेक्ट शॉर्टकट की दबा रहे हो तो प्रिंट देने के लिए मतलब कंट्रोल पी दबाओगे और कंट्रोल पी दबाओगे तो आपके सामने जो प्रिंट डायलॉग बॉक्स है वो ओपन हो जाएगा। उसमें आपसे पूछेगा कि कितने पेज आपको प्रिंट करने हैं, उसमें आप चेंजेस करना चाहते हो, हॉरिजॉन्टल है, कुछ चेंजेस कर किस तरीके से प्रिंट वगैरह जो भी सेटिंग है, कौन सा प्रिंटर से प्रिंट करना चाह रहे हो। अगर आपके दो तीन प्रिंटर हैं कंप्यूटर से, कंप्यूटर से मतलब दो तीन प्रिंटर जुड़े हुए हैं तो उनमें से आपसे पूछेगा कि कौन से प्रिंटर से आप प्रिंट करवाना चाह रहे हो, ये चीज़ें। तो कंट्रोल सीधी सी बात है, कंट्रोल प्लस पी है प्रिंट डायलॉग बॉक्स ओपन करने के लिए काम में आता है। चार नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बच्चों तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि control plus T, control plus T shortcut key किस काम में आती है, उसका वर्क क्या होता है या कार्य क्या होता है। ठीक है, तो इसका पहला ऑप्शन है कि लटकदार लिखावट, इंडेंट छोड़ दिया, या फिर टैब डायलॉग बॉक्स खोलता है, या फिर सभी खोले गए डायलॉग बॉक्स को समाप्त करता है। तो इसका जो लहरदार अगर लिखना हो अपने को इस तरीके से, तो उसके लिए अपन कंट्रोल प्लस टी का यूज करते हैं। एक नंबर आपका आंसर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों अपना है कि कार्यालय में डेटा साझा करते समय, कार्यालय में डेटा साझा करते समय खालिस्तान दस्तावेज वह दस्तावेज होता है जिसमें डेटा पहली बार दर्ज किया जाता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है कि खाली स्थान में क्या आएगा, स्रोत है, गंतव्य है, मूल है या मुख्य। तो स्रोत क्या आ गया यहाँ पे, सही आंसर हो जाएगा स्रोत। कि कार्यालय में डेटा साझा करते समय स्रोत दस्तावेज वह दस्तावेज होता है जिसमें डेटा पहली बार दर्ज किया गया था। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन था कि किस दृश्य से आप देख सकते हैं कि मुद्रित पृष्ठ पर पाठ और ग्राफिक्स कैसे दिखाई देंगे। किस दृश्य से आप देख सकते हैं, साधारण दृश्य से, प्रिंट लेआउट से या रेखांकित करें या वेब लेआउट। मतलब आपसे ये पूछा गया कि आपने कोई भी डॉक्यूमेंट या दस्तावेज तैयार कर लिया, ठीक है, और उसको जब आप प्रिंट देने से पहले आप ये देखना चाहोगे भाई किस तरीके से ये प्रिंट होगा, ये चीज़ अगर आपको देखना हो तो उसके लिए आप क्या करोगे, तो प्रिंट लेआउट करेंगे। दो नंबर आंसर आपका सही हो जाएगा। क्योंकि हिंदी अगर देखो कई बार क्या होता है हिंदी समझ में नहीं आती है, तो इसीलिए मैं थोड़ी देर पहले आपको बोल रहा था कि हिंदी की बजाय अगर हिंदी में कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही तो आप उसको इंग्लिश में देख सकते हो। अब यहाँ पे देखो किस दृश्य से आप देख सकते हैं कि मुद्रित, मुद्रित यानी प्रिंट, प्रिंट पृष्ठ पर पाठ और ग्राफिक्स कैसे दिखाई देगा। मुद्रित का मतलब हो गया प्रिंट, यानी आपसे ये पूछ रहा है कि किस दृश्य से आप देख सकते हैं कि प्रिंट पृष्ठ, जो प्रिंट पेज है पर जो आपने लिखा है, पाठ लिखा है, मतलब जो भी ग्राफ पैराग्राफ लिखा है वो किस तरीके से दिखाई देगा। तो अपना सही आंसर होगा प्रिंट लेआउट से अपन देख सकते हैं कि भाई इस तरीके से अपना प्रिंट लेआउट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि पोर्ट्रेट और लैंडस्केप है। पोर्ट्रेट और लैंडस्केप क्या होता है? देखो पोर्ट्रेट और लैंडस्केप जो पेज की जो आप मतलब एक तो ए फोर साइज होती है, फिर अगर उसको घुमा के लैंडस्केप, ये जैसे ये चीज़ देखो, सॉरी एक सेकंड रुको, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप ये पेज है, एक ये है और एक ये, ठीक है, ये पेज है। अब जो ये साइज है ना, ये तो क्या है, पोर्ट्रेट है, ए फोर साइज है, और ये साइज है ये क्या है, लैंडस्केप है। ये चीज़ पूछ रहा है कि पोर्ट्रेट और लैंडस्केप है, पेज ओरिएंटेशन, कागज़ का आकार, पेज लेआउट या उपयुक्त में से सभी। तो पेज ओरिएंटेशन है ये इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आप समझ गए, पोर्ट्रेट ये होता है और लैंडस्केप ये होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि यह सत्यापित करने के लिए कि नोट पाठ पृष्ठ पर सही ढंग से स्थित है, खालिस्तान पर स्विच करें या दस्तावेज को प्रिंट पूर्वावलोकन में प्रदर्शित करें। तो यहाँ पे खालिस्तान में पूछा गया है कि यहाँ पे खालिस्तान में साधारण आएगा, प्रिंट लेआउट आएगा या फिर पेज लेआउट आएगा या पेज संपादित करें। तो बच्चों यहाँ पे देखो इसका सही आंसर, सही आंसर देखें तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा पेज, सॉरी प्रिंट लेआउट, दो नंबर है, दो नंबर है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कि कोई भी सत्यापित करने के लिए कि नोट मतलब नोट पेज पैराग्राफ पेज पर सही ढंग से स्थित है, मतलब प्रिंट लेआउट पर स्विच करें या उसको दबाएं या दस्तावेज को प्रिंट पूर्वावलोकन में प्रदर्शित करें, तो ये प्रिंट लेआउट हो जाएगा। इसका अगर आप इंग्लिश में इंग्लिश में देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि किसी दस्तावेज के पेज ओरिएंटेशन के बारे में लिख में से कौन सा सही है। ये देखो अभी थोड़ी देर पहले अपने दो तीन परसेंट के पहले क्वेश्चन आया था, उसी के बारे में घुमा के पूछ लिया आपसे कि पेज का जो ओरिएंटेशन है उसके बारे में पूछा गया कि कौन सा कथन सही है। पेज ओरिएंटेशन कभी भी बदला जा सकता है, दस्तावेज का पृष्ठ ओरिएंटेशन प्रिंटर द्वारा निर्धारित करता है, या टाइपिंग शुरू करने से पहले पेज ओरिएंटेशन सेट किया जाना चाहिए, या किसी दस्तावेज का पृष्ठ ओरिएंटेशन नहीं बदला जा सकता। तो देखो जो पेज ओरिएंटेशन कभी भी बदला जा सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने टाइप कर दिया तो टाइप करने के बाद उसको नहीं बदल सकते, कोई ज़रूरत नहीं है। या फिर ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको टाइप करने से पहले ही आपको उसको बदलना पड़ेगा। आपने सेव कर दिया, टाइप कर दिया, कुछ भी कर दिया हो, कभी भी किसी भी परिस्थिति में आप उसको चेंज कर सकते हो। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ए, कि पेज ओरिएंटेशन कभी भी बदला जा सकता है। ठीक है बच्चों, लास्ट क्वेश्चन अपना है इस वीडियो का और एम एस वर्ड का लास्ट क्वेश्चन कि कौन सी सुविधा आपको क्लिप बोर्ड की सामग्री को बिना किसी स्वरूप के पाठ के रूप में सम्मिलित करने में मदद करती है। तो आपके सामने बच्चों चार ऑप्शन है, स्पेशल पेस्ट करो, या फिर प्रारूप चित्रकार करो, या पेस्ट सेटअप करो, या फिर सेलिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्पेशल पेस्ट करें इसके लिए। ठीक है, ये था अपना वीडियो एम एस वर्ड से रिलेटेड लास्ट वीडियो था। इसके बाद बच्चों मैं कल एक्सेल का वीडियो लेके आता हूँ, और एक्सेल में ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनेंगे क्योंकि एम एस वर्ड की जो मेन्यू से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं वही चीज़ें उसमें आएंगी। अगर आपने एम एस वर्ड सीख लिया तो एक्सेल और पावर पॉइंट वगैरह एक्सेस वगैरह सत्तर परसेंट आपको आने लग जाता है। तो इसीलिए आपको जो एम एस वर्ड में जो चीज़ें हैं वो दोबारा मैं एक्सेल में रिपीट नहीं करूँगा, जो नई चीज़ें हैं वही आपके सामने लेके आऊँगा। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।